नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. मीन राशि वालों, शुक्र का राशि परिवर्तन हो रहा है। शुक्र अभी तक वृषभ राशि में विराजमान थे, अब वह मिथुन राशि में आ रहे हैं 28 मई 2021 की रात ग्यारह चौवालीस पर, और यहाँ पर 22 जून की दोपहर दो बजकर सात मिनट तक रहेंगे। अब शुक्र जो है वो विलासिता के कारक ग्रह हैं, क्योंकि शुक्र को स्त्री कारक ग्रह भी माना जाता है, सुंदरता के कारक ग्रह है और जीवन में प्रेम बढ़ाते हैं, रोमांस के कारक हैं, धन भी शुक्र ही देते हैं। आपके जीवन में जो सुख साधन है, जो आप लग्जरी लाइफ जीते हैं, वो भी शुक्र की ही बदौलत है। जीवन साथी और माता का प्यार भी शुक्र के से ही मिलता है। यहाँ तक कि आपकी समर्पण की भावना, कला, आपके अंदर जो कला वाले गुण हैं, मीडिया, फैशन वगैरह के बारे में भी शुक्र से ही पता चलता है। अगर हम ज्योतिष की माने तो कुंडली में अगर शुक्र मजबूत हो तो जीवन में सभी विलासिता की वस्तु आसानी से प्राप्त होती है, और अगर कमजोर हो तो चीज़ों को प्राप्त करने के लिए बहुत संघर्ष करना पड़ता है। तो आप मीन वालों, इस समय आपके जो शुक्रदेव हैं, आपके तृतीय और अष्टम भाव के स्वामी हैं और वर्तमान में वो चतुर्थ भाव में आएंगे। और चतुर्थ भाव है माँ का भाव, विलासिता का भाव और आराम का भाव। अब जो व्यवसायी हैं उनके लिए नौकरी व्यवसाय में मेहनत करवाएगा शुक्र और फिर इसका लाभ देगा। कार्य क्षेत्र में दूसरों के साथ व्यवहार करते समय बहुत संभल के रहिएगा, बहुत ज़्यादा कूटनीतिक तरीके से आप लोगों से व्यवहार करें तो बढ़िया है। हालांकि इस समय यात्रा अगर कार्य से संबंधित करते हैं तो बढ़िया है, लेकिन फिर भी यात्रा आप करने से थोड़ा बचिएगा, क्योंकि यात्रा आपके लिए बहुत अच्छा नहीं है। यानी कि आपको एक तरफ लाभ तो होगा लेकिन यात्रा से कष्ट है। तो कार्य स्थल पर अपनी स्थिति को बनाए रखने के लिए आपको खूब मेहनत करना है और अपने बदौलत हर कार्य करें, लोगों के भरोसे काम ना छोड़ें। भावनात्मक हिस्से जो हैं खुद पर हाबू हावी ना होने दें, क्योंकि लव लाइफ में थोड़ी चुनौतियां इस समय दिख रही है आपके जीवन में और आपके जीवन साथी के साथ विवाद होने के भी योग हैं। वैसे इस समय चूंकि कोरोना वायरस का वक्त है तो थोड़ा सा अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखिए, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि शुक्र थोड़ा सा यहाँ पर निगेटिव होके बैठा है। अब जो मीन वाले हैं, नया वाहन, अपना मकान खरीदने के भी योग बनेंगे, लेकिन कठिन परिश्रम से सफलता भी देंगे। लव लाइफ में छोटी मोटी परेशानियां हैं, उनसे बाहर आपको खुद निकलना है। और इस समय चूँकि देखिए लव लाइफ को आपको संभालना भी होगा, क्योंकि थोड़ा सा यहाँ पर दिक्कतें हैं। अब शुक्र का ये गोचर चौथे भाव में होगा, इस समय आपको मिले जुले हुए फल मिल रहे हैं। माँ के स्वास्थ्य में धीरे धीरे सुधार होगा, लेकिन फिर भी उनके स्वास्थ्य का ध्यान रखें और अपना वाहन, मकान, प्रॉपर्टी लेने के योग है। इस समय किसी को भी उधार देने लेने से बचे, वरना आपको धनहानि होगी। और अपने स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखें, बाहरी खान पान से आपको बचना होगा। सभी चीज़ों में अपनी जो उपस्थिति दर्ज कराइए तो बढ़िया रहेगा। रोज़ शाम में घर में कपूर जलाइए तो इससे थोड़ी शांति मिलेगी, क्योंकि टेंशन बढ़ा रहा है। धन्यवाद।